पच्चीस के हो गए हो तो आज ये क्रीम बनाएं और यूज़ करना स्टार्ट कर दे। ये आपकी स्किन को हमेशा ग्लोइंग बना के रखेगी, टाइट बना के रखेगी। जो उम्र बढ़ने के साथ दाग धब्बे हो जाते हैं, पिगमेंटेशन, झाइयाँ, डार्क स्पॉट हो जाते हैं, उसे ये नहीं होने देगी। हमेशा young glowing आपका फेस इसके साथ बना रहेगा, टाइट हमेशा स्किन बनी रहेगी, बहुत ही अच्छा ग्लो इसके साथ आ जाएगा। सभी स्किन टाइप के लिए ये बेस्ट क्रीम होगी।
मार्केट की Anti aging cream से सौ गुना ज़्यादा बेनिफिट आपको इस क्रीम के साथ मिलेगा। ये आपकी स्किन को क्लीन, क्लियर, टाइट भी बनाएगा। अपनी उम्र से दिखोगे बहुत छोटे इस क्रीम के साथ। तो क्या करना है आपने, सबसे पहले आपने लेना है दो स्पून यहाँ पे कच्चा दूध। कच्चे दूध के अंदर प्रोटीन होता है, लैक्टिक एसिड होता है, जो स्किन को क्लीन, क्लियर, ग्लोइंग बनाने का काम करता है। साथ में दाग धब्बे इसके साथ बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और साथ में आपकी स्किन इसके साथ young लगेगी, ग्लोइंग लगेगी, बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको इसके साथ मिलेंगे। अब आपने क्या करना है, इसके अंदर हमने ऐड कर देना है जायफल, जिसको नटमेग भी कहते हैं। ये एक मेडिसिन की तरह आपके फेस पे काम करेगी। आपके फेस पे कितनी भी पुरानी पिगमेंटेशन हो, झाइयाँ हो, इसके रेगुलर यूज़ से ये बिल्कुल फेड कर देगी। स्किन आपकी क्लीन, क्लियर, ग्लोइंग हो जाएगी। और साथ में अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा फाइन लाइन आ गई है, रिंकल्स बहुत ज़्यादा, लूज स्किन हो रही है, तो स्किन को टाइट करने का भी काम करेगी। किसी तरह के दाग धब्बे हैं, एक्ने, पिंपल के निशान है, उसे भी ये बिल्कुल ठीक कर देगी। तो इतनी ज़्यादा ये इफेक्टिव होती है, आप इसके बारे में पढ़ सकते हो। और बस हमने क्या करना है, इसे हमने ग्रेट कर लेना है, इसका पाउडर हमने यूज़ करना है और बस इस कच्चे दूध के अंदर हमने इसे डाल देना है। इसे अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है। इसका पाउडर भी मार्केट में मिलता है, अगर आप पाउडर का यूज़ करना चाहते हो। बस आपने क्या करना है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद हमने क्या करना है, इसके अंदर ऐड कर देना हमने ग्लिसरीन को। ये स्किन को मॉइस्चराइज़ करने का काम करेगी। अगर आपके फेस पे दाग धब्बे हैं उसे ये दूर करेगी। अगर आपकी स्किन ड्राई रहती है तो ये ड्राइनेस को ठीक करेगी। और बस आपने इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद हमने इसके अंदर ऐड कर देना है एक विटामिन ई का कैप्सूल। यहाँ पे मैंने इवियोन का यूज़ किया है और आपने इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये दाग धब्बों को दूर करता है, साथ में एंटी एजिंग की तरह फेस पे काम करता है। अगर आपकी स्किन लूज़ हो रही है तो ये स्किन को टाइट बनाने का काम करेगी। बस आपने मिक्स कर लेना है और इसके अंदर फोर्थ इंग्रेडिएंट मैं ऐड कर दूंगी एलोवेरा जेल। यहाँ पर मैं मार्केट का एलोवेरा जेल का यूज़ कर रही हूँ, आपने प्लांट का एलोवेरा जेल का यूज़ नहीं करना है। एलोवेरा जेल स्किन को क्लीन, क्लियर, ग्लोइंग बनाने का काम करती है। बस आपने इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और यहाँ पर ये ओरिजिनल, बिल्कुल ओरिजिनल क्रीम बन के रेडी हो गई है।
इसके अंदर किसी तरह का कोई केमिकल ऐड नहीं है, बिल्कुल प्योर नेचुरल क्रीम ये बन के रेडी हो गई है। और बस आपने क्या करना है, किसी भी टाइट कंटेनर के अंदर 15 डेज़ के लिए आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हो, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। और बस आपने अप्लाई कैसे करना है देख लीजिए। आपने क्या करना है, रात को सोने से पहले फेस को पहले अच्छे से आपने वॉश करना है और वॉश करने के बाद आपने इसे अपने फेस पे लगाना है। पूरे फेस पे आपने इसे अच्छे से लगा लेना है। देन उसके बाद आपने क्या करना है, मसाज करनी है इसके साथ। पूरे फेस की पाँच मिनट आपने मसाज करनी है, जो ये स्किन के अंदर ऑब्जॉर्व हो जाए। क्रीम को आपने बिल्कुल स्किन के अंदर ऑब्जॉर्व करवाना है और उसके बाद आपने अपने फेस को बिल्कुल भी वॉश नहीं करना है। नेक्स्ट डे आपने अपने फेस को वॉश करना है। बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको इस क्रीम के साथ मिलेंगे। ये आपकी स्किन को क्लीन क्लियर ग्लोइंग भी बनाएगी, आपको यंग लुक ये क्रीम देगी। इसके साथ आपके फेस की फाइन लाइन जो आ रही है वो भी ठीक हो जाएगी, स्किन टाइट हो जाएगा, फेस पे पिगमेंटेशन, झाइयाँ या फिर दाग धब्बे हैं ये उसे बिल्कुल लाइट कर देगी। बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको इस क्रीम के साथ मिले। इस क्रीम के अंदर हमने जायफल ऐड किया है। जायफल स्किन को फेयर करने का भी काम करता है, यानी निखारने का काम करता है चेहरे को। तो ये आपके चेहरे को गोरा बनाने का भी काम करेगी। बहुत ही अच्छे रिजल्ट इसके साथ आपको मिलेंगे। आप डेफिनेटली इस क्रीम को बनाएं, यूज़ करें और सभी स्किन टाइप वालों के लिए ये बेस्ट क्रीम है। किसी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा, सभी इस क्रीम का यूज़ कर सकते हैं। और नाइट में ही आपने इस क्रीम का यूज़ करना है। बेस्ट रिजल्ट अगर आपको चाहिए तो आपने नाइट में ही इस क्रीम को यूज़ करना है। वन मंथ से मैं इस क्रीम का यूज़ रेगुलर कर रही हूँ और आप मेरी स्किन देख सकते हो कितनी क्लीन क्लियर ग्लोइंग है। इसी तरह के रिज़ल्ट आपके फेस पे भी देखने को मिलेंगे। किसी तरह का कोई फ़िल्टर ऐड नहीं है, किसी तरह का कोई मेकअप नहीं है। आई होप आज की वीडियो आपको मेरी थोड़ी सी भी हेल्प लगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, जिससे औरों को भी इसका बेनिफिट मिल सके। Thank you, bye bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेमेडी के साथ।